पंजाबी सिंगर सिद्धो मुसे वाला हत्यागान का एक आरोपी जिसका नाम बताया गया था गैंक्टर टीनू हरियाना जिसको लेकर एक खबर आ रही थी दो दून बहले कि टीनू हरियाना ने पंजाब के गोईनवाल साहिब जेल में एक बड़े कांड को अंजाम दिया है हमें बैठा कोख्याद गैंक्टर से आतंकी बन चुका लखवेर सिंग्लांडा इस पूरे वारतात को करवाने के लिए उसने वहाँ से फोन किया था लागि यह फोन कैसे आया था गहां आया था इन सब बातों की जानकारी अभी तक निकल कर सामने नहीं आ पाईए और क्या कुछ गोईनवाल साहिब जेल में टीनू हरियाना के कांट को लेकर क्या कुछ खुलासे हुए हैं एक एक बातें आपको विस्तार से बताएंगे तो बने रहेगा वीडियो के इन तक नमस्कार मेरा नाम है देवनात पांडे और आप देख रहे हैं बीडियोफ न्योज की क्राइम सिरेट जिसमें हम आपको रोजाना सुनाते हैं आप रात के दुनिया के चोटी और पड़ी खबरे गैंकटर टीनू हरियाना जो हरियाना के भीवानी का रहने वाला बताया जाता है लेकिन लाुरेंस विस्तोई के कामकाच को हरियाना के अंदर ऑपेरेट करता था लेकिन बिछले अक्टूबर में जब वो चर्चा में आया जब उसने बंजाब के मांसा की सिरे यह को धो दो दो दिन पहले एक बड़ी ख़बर निकल का सामने आई कि पंजाब की गोईनमाल सब जेल में जो कि हाई सिक्योर्टी जेल कही जाती है उसके अंदर टीनू हरियाना और एक मनप्रीत मनना नाम का उसका एक साथी था इन दोनों ने पहले अपने पेट दर्द के शिकायत की जो गार्ड वहाँ पर मौचो उत्ता संतरी वो इन दोनों ही बड़माशों को उसके बाद जो जेल में अस्पिताल बने होते हैं वहाँ पर ले जाने की कोशिश करने लगा लेकिन जब तीनों हर्याणा अपने साथी के साथ जेल में बने अस्पिताल में जा रहा था तो अभी वहाँ से फरार होता है वापस बैरक में आता है और अपने विरोधी गैं के बदमाशों को 20 से 25 लोगों की संख्या में ये हो जाते हैं और उसे मिलकर मारने लगते हैं औ लेकिन तीनों हर्याणा ने जब देखा कि ये संतरी भी बचाने की उकोशिश कर रहा है तो उसने चमच से बने हुए हतियार जो चमच को रगड के जेल के अंदर ये बदमाशका तक हतियार बना लेते हैं तेज धारदार हतियार बना लेते हैं तो उसने उस पॉलीस वाले क करने को कहा था कैनाडा में बैठ कर हला कि इन सब बातों में अभी बहुत सारे दाव पेच हैं ऐसी लेकिन जो मेडिया रिपोर्ट में खबरे निकल कर सामने आ रही है उसके आधार से देखा जाए तो ये बाते निकल कर सामने आ रही है तीनु हर्याणा ने जिन बदमाशों को मारा था उसमें से करन प्रीट सिंग जो की कुक की ढपका जलंधर करने वाला था उसकी मा कुल्दीब कौर ने पंजाब के मुख्य मंतरी भगवन दमान को एक लिखित शिकायत दी है और आरोप लगाया है कि किनाडा में बैठे आतंकी लखविर सिंग के इशारे पर बड़ी साचिश के तहत जेल के अंदर इन गैंक्स्टों ने उनके बच्चों को मारने की कोशश की है उन्होंने ये भी आरोप लगाया है कि केंद्रे जेल गोईनबाल साहिब जेल में करीब 200 से ज़्यादा कोंखार गैंक्सर जो हैं वो इस वक्त दसजा काट रहे हैं पंजाबी सिंगर सिदो मुसेवला हत्यागान से जुड़ा हुआ गैंक्सर दीपक टीनो और उसके साथी मंदीप सिंग मन्ना ने अपने करीब 25 साथियों के साथ मिलका जो उनके बच्चों पर हमला किया था उस समले में उनका बेटा करन टीज सिंग फते और उसके दो दोस्त जिसका नाम मनीश और अमन बताया गया था इसके लावा एक जैसा मैंने कहा कि जेल कर्मी भी घायल हो गया था तो इस पुरे मामले में कुलदीब कौर ने आरोप लगाया है कि जितनी देर तक तीनों हवालाती अधमरे नहीं हो गया तब तक कीनों गैंक्टर अपने साथियों के साथ उन सभी हवालातीयों को मारता रहा फिलाल कुलदीब कौर के शिकायत की कौपी डीजीपी पंजाब, एडीजीपी जेल, एडीजीपी सुरक्षा, डीजी फिरोजपूर, एससपी तरंतारन और जिला सेशन जज्ज तरंतारन को भी सौपी गई है बेजी गई है इसमें कोई भी सच्चाई नहीं, आला कि जेल के जौदीक चग है, वो ये साफ साफ गयते हुआ दिखाई दे रहे हैं, कि इस पूरे मामले में जिस तरह से लकविर सिंग लांडा का नाम सामने आ रहा है, उसमें कोई भी सच्चाई नहीं है ऐसे में आप देखना हैं मुगा कि टीनू हरियाना जिस तरह से जेल के अंदर बंद है और जेल के अंदर बंद रहने के बाद भी वो इस तरह की वारदातों को अंजाम देता है, तो क्या कैंक तर टीनू हरियाना को इस तरह से खुले आम देखा जाए, तो एक जो हाई सिक् पी इस तरह की वारदा तो को अंजाम दे सकता तो फिलाल इस पुरे मामले की जानत करदाल की जाने की बात कही जा रहे है लेकिन सवाल बही है कि यहीं वो Goinbal साहिब की जैल है जिसे High Security जैल कहा जाता है और इसी जैल से Production Warrant पर मांसा CIA का Incharge प्रेत पाल सिंग टीनू हर्याना क प्रोडेक्शन वरांट पर लेकर गया था और यहीं से उसके पुरे भागनी के जो पटकर्था लिखे गई थी इसी जेल से लिखी गई थी लेकिन आप बिडबना देखिए वापस पकड़े जाने के बाद टीनू हरियाना इसी जेल में एक बात फिर से चला गया है और यहाँ आप इस तरह से इसे कह सकते हैं कि टीनू हरियाना का यहाँ पर सब कुछ एजेंडा सेट हो सकता है तो फिलाल इस पुरे मामली में अभी जांच पड़ताल के जा रही है जांच पड़ताल के बाद कई सारी जो कड़िया निकल कर खुल कर सामने आएंगी उसमें देखना है म हार्ड कोर क्रिमिनल वाले जो बैरिक होते हैं उसमें रखना चाहिए या फरेस्तान से खुले हाम सभी कैदियों के साथ रखना चाहिए अपने विचार अपने चबाद चरूर दीजीगा और इस कबर में आपको क्या तरक लगता है अपने तरक चरूर रखिएगा आपका ब प्रेव नोच नमास्कार